Hello students, welcome to my YouTube channel Let's learn with Dr Sarita. Students, आज के क्लास में हम लोग कार्बोहाइड्रेट से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू करेंगे, वो भी डिटेल explanation के साथ। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं।
फर्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में स्टार्च के पाचन के लिए सर्वाधिक जिम्मेदार एंजाइम है कौन है? एमाइलेज है, लाइपेज है, पेप्सिन है, रेनिन है। बताइए कौन है? यहाँ आंसर इसका क्या होगा? एमाइलेज। स्टार्च के पाचन के लिए सर्वाधिक पाचन एमाइलेज एंजाइम के थ्रू हमारी छोटी आंत में स्टार्च का पाचन होता है लगभग सत्तर से अस्सी परसेंट, है ना। और हम पाँच से दस परसेंट कहाँ होता है? मुंह में शुरू होता है स्टार्च का पाचन। कार्बोहाइड्रेट का पाचन कहाँ से शुरू होता है? मुंह में शुरू होता है। कौन करता है? टाइलिन एंजाइम की उपस्थिति में। लार, टाइलिन कहाँ से निकलता है? तो लार से निकलता है, ठीक है। तो इसका फर्स्ट आंसर, फर्स्ट आंसर क्या होगा? स्टार्च के पाचन के लिए सर्वाधिक जिम्मेदार एंजाइम क्या है? एमाइलेज है। जो लाइपेज है ये किसका वसा करता है? तो ये वसा का पाचन करता है। लाइपेज वसा के लिए है। पेप्सिन और रेनिन किसके लिए है? तो प्रोटीन के लिए है, प्रोटीन के लिए है, है ना। तो फर्स्ट कैंसर क्या हो गया? फर्स्ट कैंसर हो गया आपका स्टार्च का पाचन एमाइलेज एंजाइम सबसे अधिक करता है। सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, मानव शरीर के लिए ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? ऊर्जा हमें सबसे ज़्यादा कहाँ से मिलता है, कहाँ से प्राप्त करते हैं हम ऊर्जा? ऊर्जा यानी कि एनर्जी हम कहाँ से प्राप्त करते हैं? कार्बोहाइड्रेट से, प्रोटीन से, विटामिन से या मिनरल से? फर्स्ट कैंसर क्या हो जाएगा? कार्बोहाइड्रेट। हमें कार्बोहाइड्रेट इंडियन थाली में देखते हैं आप सबसे ज़्यादा हम क्या खाते हैं, और ऊर्जा हमें, ऊर्जा हम लेते हैं अनाजों से ही, है ना, हम कार्बोहाइड्रेट से लेते हैं ऊर्जा। प्रोटीन क्या करता है? तो प्रोटीन बॉडी बिल्डिंग का काम करता है, शारीरिक विकास, मानसिक विकास के लिए प्रोटीन आवश्यक है। मिनरल्स क्या है? मिनरल्स और विटामिन्स क्या है? प्रतिरक्षा तंत्र बिल्ड करते हैं, इम्यूनिटी सिस्टम के लिए आवश्यक है। तो सेकंड का आंसर क्या हो जाएगा? कार्बोहाइड्रेट। तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कार्बोहाइड्रेट में कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन का अनुपात क्या है? दो रेशियो एक रेशियो एक है, एक रेशियो दो रेशियो एक है, या एक एक का अनुपात है, या दो दो का अनुपात है? बताइए क्या है? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात क्या है कार्बोहाइड्रेट में? तो क्या है? एक, एक मॉलिक्यूल कार्बन, दो मॉलिक्यूल हाइड्रोजन और एक मॉलिक्यूल ऑक्सीजन। तो क्या हो जाएगा? सेकेंड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, है ना। कार्बन हाइड्रोजन अनुपात क्या है? एक रेशियो दो रेशियो एक, ठीक है। तीसरा हम देख, चौथा क्वेश्चन देखते हैं, जंतु स्टार्च किसे कहते हैं? सेल्यूलोज को कहते हैं, ग्लाइकोजन को कहते हैं, पैक्टिन को कहते हैं या पॉलीसैकेराइड्स किसको कहते हैं? जंतु स्टार्च, जो स्टार्च का स्टोर या किस रूप में रहता है जंतुओं में, प्राणियों में, तो ग्लाइकोजन के रूप में रहता है, ठीक है। ये और ये सभी सेलुलोज, पैक्टिन और पॉलीसेकेराइड क्या है? पॉलीसेकेराइड तो पॉलीसेकेराइड है ही, कार्बोहाइड्रेट का थर्ड फॉर्म है ही, ठीक है। और इसमें क्या है? सेलुलोज, ग्लाइकोजन और पेक्टिन सभी पॉलीसेकेराइड हैं, लेकिन स्टा-, जंतु स्टार्च का कहाँ स्टोर होता है जंतुओं में? तो ग्लाइकोजन के रूप में होता है, ठीक है।
इसीलिए उसको जंतु स्टार्च भी कहते हैं। ओके, अब देखिए आगे क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से दूध शर्करा कौन है? दूध शर्करा कौन है? ग्लूकोज है, फ्रुक्टोज है, लैक्टोज है या सुक्रोज है? क्या है दूध शर्करा बताइए। दूध शर्करा लैक्टोज है, है ना। लैक्टोज कैसे बनता है? एक अणु ग्लूकोज और एक अणु गैलेक्टोज के निर्माण से क्या बनता है, यानी कि जी प्लस जी क्या हो रहा है, बन रहा है, लैक्टोज बन रहा है ना। Glucose plus galactose equal to lactose, है ना। तो इसका दूध शर्करा क्या है, लैक्टोज है। ग्लूकोज और फ्रुक्टोज और सुक्रोज क्या है, ग्लूकोज और फ्रुक्टोज क्या है, मोनोसेक्राइड है, और सुक्रोज और लैक्टोज क्या है, डाइसेक्राइड है। ठीक है, तो दूसरा पांचवा का आंसर क्या हो जाएगा, पांचवा का आंसर हो जाएगा लैक्टोज। ठीक है, अब हम छठे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। छठा क्वेश्चन क्या है, सर्वाधिक कार्बोहाइड्रेट किससे प्राप्त होगा? मटर से, दूध से, मूली के पत्ता से, चावल से, बताइए किससे प्राप्त होगा? सबसे ज्यादा कार्बोहाइड्रेट हमें इन चार पांच चारों ऑप्शन में से किसमें मिलेगा? तो चावल में मिलेगा, है ना। मटर में भी कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, दूध में भी पाया जाता है, मूली के पत्ते में भी पाया जाता है। मूली के पत्ते में कौन सा फॉर्म होता है? तो डाइसेक्राइड। कच्ची अवस्था में ना, हमने बताया था जो भी कार्बोहाइड्रेट का जो भी फॉर्म कच्ची अवस्था में वो मीठा नहीं होता है, और जो मीठा नहीं होता है वो क्या है, पॉलीसेक्राइड है। मूली के पत्ते में पॉलीसेक्राइड पाया जाता है। जो भी कार्बोहाइड्रेट का युक्त पदार्थ जो मीठा जिसमें नहीं होगा उसको वो उसमें क्या पाया जाएगा, उसमें पॉलीसेक्राइड पाया जाता है। तो मूली के पत्ते में क्या है, पॉलीसेक्राइड पाया जाता है। और मटर में और चावल में, मटर में और चावल में क्या पाया जाता है, स्टार्च पाया जाता है। लेकिन सर्वाधिक किससे मिलेगा हमें, तो चावल से मिलेगा। दूध से क्या पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट ही पाया मिलता है दूध में, और ये किसका फॉर्म है, ये डाइसेक्राइड का फॉर्म है। ठीक है, तो इसका क्या आंसर हो जाएगा, सर्वाधिक हमें किससे मिल रहा है, तो सर्वाधिक हमें मिल रहा है चावल में। ओके, अब आगे क्वेश्चन देख लीजिए, कार्बोहाइड्रेट के कार्य हैं। कार्बोहाइड्रेट के क्या कार्य हैं? उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है, एंजाइम के रूप में कार्य करता है, ऊर्जा देने के रूप में कार्य करता है, या शरीर निर्माण कार्य करता है? क्या कार्य करता है बताइए। शरीर निर्माण कार्य कर रहा है, ऊर्जा दे रहा है, एंजाइम के रूप में या उत्प्रेरक के रूप में? तो यहाँ जो ऑप्शन चारों दिया हुआ है उसमें क्या हो जाएगा, कार्बोहाइड्रेट का इस्तेमाल हम क्या करते हैं, ऊर्जा देने के रूप में करते हैं, ऊर्जा लेते हैं हम कार्बोहाइड्रेट से, है ना। प्रोटीन क्या करता है, शरीर शरीर का निर्माण कौन करता है, प्रोटीन करता है। इंजा इंजाइम्स इंजाइम्स में क्या होते हैं, प्रोटीन करते हैं, ये पचाने का काम करते हैं। उत्प्रेरक के रूप में क्या कर, करता है काम, तो वो ये जो भी हमारे शरीर में सेलुलोज है वो क्या कर रहा है, डाइसेक्राइड का जो फॉर्म है उत्प्रेरक का काम करता है। ठीक है, सातवां क्वेश्चन देख लीजिए, कार्बोहाइड्रेट के कार्य क्या है? कार्बोहाइड्रेट के क्या कार्य हैं? उत्प्रेरक के रूप में, एंजाइम के रूप में, ऊर्जा देने के रूप में या शरीर निर्माण के रूप में?
तो यहाँ आंसर क्या हो जाएगा? ऊर्जा देने के रूप में। हम सबसे ज़्यादा किससे प्राप्त करते हैं? ऊर्जा से तो, कार्बोहाइड्रेट से तो ऊर्जा प्राप्त करते हैं। माना कि कार्बोहाइड्रेट से हमें एक ग्राम से चार कैलोरी ऊर्जा मिलती है, प्रोटीन से भी इतनी मिलती है, वसा से नौ कैलोरी ऊर्जा मिलती है एक ग्राम से, लेकिन हम कार्बोहाइड्रेट का से जो ऊर्जा प्राप्त करते हैं उससे ही हमारा शरीर उसी को स्वीकार करता है ऊर्जा के लेने के रूप में। जब कार्बोहाइड्रेट से ऊर्जा नहीं मिलता है तब हम प्रोटीन की तरफ जाते हैं, तब हम वसा की तरफ जाते हैं, इजंट it? Next question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? कोशिकीय ईंधन किसे कहते हैं? यानी कि कोशिका का ईंधन किसे कहते हैं? प्रोटीन को कहते हैं, वसा को कहते हैं, विटामिन को कहते हैं या कार्बोहाइड्रेट को कहते हैं? बताइए किसे कहते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कार्बोहाइड्रेट। कोशिका का ईंधन, कोशिका हमारे कार्बोहाइड्रेट के कार्बोहाइड्रेट से हमें ईंधन प्राप्त करता है ना, हमारे कोशिका को, सेल को ईंधन प्राप्त करता है। देखिए जब ग्लाइको ग्लाइकोलिसिस की प्रक्रिया होती है, यानी कि जब ग्लूकोज टूटता है तो ग्लाइकोसिस में क्या होता है? ग्लूकोज का विघटन होता है, टूटता है, उसे कोशिका क्या करती है? इस्तेमाल करती है। कहाँ इस्तेमाल करती है? तो साइटोप्लाज्म में। कोशिका जो होती है उसको साइटोप्लाज्म में उसको पायरुविक अम्ल में बदल देता है। और पायरुविक अम्ल कहाँ जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया में जाता है, जहाँ क्रेब साइकिल चलता है और एटीपी, तब हमें एटीपी मिलती है, एटीपी रिलीज होता है, उससे हमें क्या होता है? एनर्जी मिलती है। ठीक है, ग्लाइकोजन का जब टूटता है तो कहाँ टूटता है? उसको टूटता है तो उसको क्या कर रही है हमारी सेल, उसको यूज़ कर रहा है। कहाँ हो रहा है? तो ये सारी प्रोसेस कहाँ हो रही है? तो ये साइटोप्लाज्म में ये प्रोसेस होती है। ठीक है, साइटोप्लाज्म में, फिर वहाँ पे साइटोप्लाज्म में क्या होता है? हमारा जो ग्लूकोज है वो टूट कर पायरुविक अम्ल में बदल देता है, बदल जाता है। पायरुविक अम्ल फिर कहाँ जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया में जाता है, जहाँ क्रेब साइकिल चलती है और फिर एटीपी रिलीज होता है और उस एटीपी से हम ऊर्जा प्राप्त करते हैं, हम ईंधन प्राप्त करते हैं। एटीपी को क्या करते हैं हम? एटीपी को कोशिकीय ईंधन भी कहते हैं, है ना, करेंसी ऑफ बॉडी भी कहते हैं। एटीपी को क्या कहते हैं? करेंसी ऑफ बॉडी भी कहते हैं, करेंसी ऑफ बॉडी, है ना। एटीपी को, एटीपी से ही हमें ईंधन मिलती है, कोशिका के लिए ईंधन मिलती है। ठीक है, अब हम नौवां क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन पॉलीसेक्राइड नहीं है? बताइए कौन पॉलीसेक्राइड नहीं है? सेलुलोज नहीं है, ग्लाइकोजन नहीं है, सुक्रोज नहीं है, पेक्टिन नहीं है। कौन पॉलीसेक्राइड नहीं है? तो आप देखिए इसमें से क्या, सेलुलोज क्या है? सेलुलोज पॉलीसेक्राइड है, है ना, पॉलीसेक्राइड का फॉर्म। ग्लाइकोजन पॉलीसेक्राइड है, पेक्टिन पॉलीसेक्राइड है, क्या है नहीं है? तो सुक्रोज क्या है? ये डाइसेक्राइड है। ये क्या है? डाइसेक्राइड है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सुक्रोज, है ना, सुक्रोज क्या है? डाइसेक्राइड है। फिर हम क्वेश्चन देखते हैं टेंथ, निम्नलिखित में से दूध में किसका प्रतिशत सर्वाधिक होता है? प्रोटीन का होता है, विटामिन का होता है, फैट का होता है या कार्बोहाइड्रेट का होता है? बताइए किसका होता है? प्रोटीन का, फैट का, विटामिन का या कार्बोहाइड्रेट का? तो यहाँ ऑप्शन फोर सही हो जाएगा, कार्बोहाइड्रेट का इसमें सबसे ज़्यादा प्रतिशत होता है। देखिए प्रोटीन कितना मिलता है? तो प्रोटीन गाय के दूध की बात करें तो 3.3 प्रोटीन मिलेगा, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट कितना मिलेगा? तो 4.8, है ना, गाय के दूध में 4.8 मिलता है हमें क्या? कार्बोहाइड्रेट। वसा मिलेगा फैट यानी कि 3.6, ठीक है।
विटामिन और खनिज तत्वों को मिला कर लें तो इसमें 0.7 ऐसे होता है। और कैलोरी की बात करें तो 65 कैलोरी है ना, हमें दूध से प्राप्त होती है, कैलोरी हमें 65 मिल रही है। तो सबसे ज़्यादा क्या मिल रहा है, कार्बोहाइड्रेट मिला ना, प्रोटीन हमें 3.3 मिल रहा है, फैट हमें 3.6 मिल रहा है, विटामिन 0.7 मिल रहा है, कार्बोहाइड्रेट हमें 4.8 मिल रहा है। यह ये हमने कंपोजिशन किसका देखा, तो गाय के दूध का देखा। तो सर्वाधिक प्रतिशत किसका हो जाएगा, कार्बोहाइड्रेट का हो जाएगा। ठीक है, बताइए जटिल कार्बोहाइड्रेट किसे कहते हैं? लैक्टोज को कहते हैं, ग्लैक्टोज को कहते हैं, स्टार्च को कहते हैं या फ्रुक्टोज को कहते हैं? बताइए किसे कहते हैं जटिल कार्बोहाइड्रेट? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, स्टार्च। स्टार्च क्या है, पॉलीसेक्राइड है। और जितने भी पॉलीसेक्राइड होंगे, जितने भी पॉलीसेक्राइड होंगे वो सब क्या होंगे, जटिल कार्बोहाइड्रेट होंगे। और स्टार्च का पहला फॉर्म है। लैक्टोज क्या है और ग्लैक्टोज क्या है, तो ये डाइसेक्राइड है, है ना। फ्रुक्टोज क्या है, तो ये मोनोसेक्राइड है। ठीक है, और जो हमारे पॉलीसेक्राइड होते हैं वो देर से पचते हैं, वो जटिल होते हैं, उनमें मीठापन नहीं होता है, कम शर्करा मतलब उसमें मिठास नहीं होता है। क्वेश्चन ऐसा ही बन सकता है कि वो कार्बोहाइड्रेट बताइए जिसमें मिठास नहीं होता है, तो क्या हो जाएगा, पॉलीसेक्राइड। पॉलीसेक्राइड का कोई भी फॉर्म आपसे पूछ सकता है। तो अब पॉलीसेक्राइड और स्टार्च, सबसे ज़्यादा स्टार्च में मीठा बहुत ही मीठा होता ही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि इन्वर्ट शुगर किसे कहते हैं? बताइए इन्वर्ट शुगर किसे कहते हैं? आपका ऑप्शन में है ग्लूकोज, फ्रुक्टोज, लैक्टोज और सुक्रोज। इन्वर्ट शुगर किसे कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा सुक्रोज। सुक्रोज को और कई नामों से जानते हैं, जैसे इसको टेबल शुगर कहते हैं, इसको घरेलू शुगर कहते हैं और इसको सुक्रोज तो नाम है ही। तो इसको इन्वर्ट शुगर कह रहे हैं, टेबल शुगर कह रहे हैं, घरेलू शुगर कह रहे हैं और सुक्रोज इसका नाम है ही। ठीक है, और इसके बाद क्वेश्चन देखते हैं, कार्बोहाइड्रेट का भंडारण पौधों में किस रूप में होता है? बताइए किस रूप में पौधों में भंडारण हो रहा है? ग्लाइकोजन के रूप में हो रहा है, सेलुलोज के रूप में हो रहा है, शर्करा के रूप में हो रहा है या स्टार्च के रूप में हो रहा है? किस रूप में हो रहा है? तो कार्बोहाइड्रेट का भंडारण जो स्टोरेज होता है पौधों में स्टार्च के रूप में होता है, है ना। पौधों में जो पॉलीसेक्राइड स्टार्च है, पॉलीसेक्राइड कार्बोहाइड्रेट है, वो स्टार्च, स्टार्च के रूप में कार्बोहाइड्रेट का भंडारण होता है। और स्टार्च किसका रूप है? कार्बोहाइड्रेट के थर्ड फॉर्म यानी कि पॉलीसेक्राइड का रूप है। ठीक है, और ग्लाइकोजन का होता है जंतुओं में यानी कि प्राणियों में जब कार्बोहाइड्रेट का स्टोरेज होगा तो वो ग्लाइकोजन में, हम पढ़ रहे हैं ना कि हमारी त्वचा के नीचे ग्लाइकोजन के रूप में एक्स्ट्रा जो कार्बोहाइड्रेट हम इस्तेमाल यूज करते हैं वो स्टोर हो जाता है। सेलुलोज क्या है? तो सेलुलोज पॉलीसेक्राइड का फॉर्म है जो कि हमारे आंतों को क्रमाकुंचन यानी कि उत्तेजित करने के लिए जरूरी है, एकदम ज़रूरी है, लेकिन हम सेलुलोज को पचा नहीं पाते हैं, इजंट it. शर्करा यानी कि कार्बोहाइड्रेट का छोटा फॉर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, स्टार्च का पाचन कहाँ से शुरू होता है? बताइए स्टार्च का पाचन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कहाँ से शुरू होता है स्टार्च का पाचन? तो स्टार्च का पाचन शुरू होता है मुंह से। ठीक है, मुंह में टाइलिन नामक एंजाइम होती है जो स्टार्च का पाचन करती है और फिर छोटी आंत में जाता है, है ना। तो स्टार्च का पाचन कहाँ से शुरू हो रहा है? मुंह से होता है। मुंह में लगभग 20 से 30% पाचन हो जाता है, फिर छोटी आंत में 70% पाचन होता है। ठीक है, अब आगे हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि कार्बोहाइड्रेट की सबसे छोटी इकाई क्या है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। कार्बोहाइड्रेट की सबसे छोटी इकाई क्या है? तो ग्लूकोज है, है ना। कार्बोहाइड्रेट की सबसे छोटी इकाई ग्लूकोज। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट स्वाद में मीठा नहीं होता? अभी हमने डिस्कस किया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट स्वाद में मीठा नहीं होता है। क्या होता है? डाइसेक्राइड। डाइसेक्राइड क्या होता है? मीठा नहीं होता है, ठीक है। और मोनोसेक्राइड सबसे ज़्यादा मीठा होता है। इसमें एक मॉलिक्यूल होते हैं कार्बो, इसमें क्या होते हैं? मोनोसेक्राइड में एक मॉलिक्यूल होते हैं, इसमें दो मॉलिक्यूल होगा, इसमें दो से ज़्यादा मॉलिक्यूल होते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टार्च का बहुलक है। क्या स्टार्च का बहुलक, बहुलक है? Amylase, amylopectin, ptyalin, amylase, amylopectin और टाइलिन, क्या है बताइए? तो इसका आंसर वन फर्स्ट हो जाएगा कि स्टार्च का बहुलक क्या है? एमाइलेज और एमाइलोपेक्टिन है, ठीक है। स्टार्च में जो होता है ये इसी का चेन है, एमाइलेज और एमाइलोपेक्टिन का ही लंबा लंबा ये चेन होता है स्टार्च। स्टार्च में एमाइलेज पाया जाता है ट्वेंटी परसेंट, ये ट्वेंटी परसेंट होता है और यह एट्टी परसेंट होता है, ठीक है। इस प्रकार से इसका रेशियो होता है। स्टार्च में एमाइलेज ट्वेंटी परसेंट और एमाइलोपेक्टिन एट्टी परसेंट पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या है? फ्रुक्टोज का पॉलीमर है। क्या है फ्रुक्टोज का पॉलीमर है? ग्लाइकोजन है, सुक्रोज है या इन्यूलिन है? बताइए। तो इनयूलिन है फ्रुक्टोज का पॉलीमर, है ना, इन्यूलिन है फ्रुक्टोज का पॉलीमर। आगे हम देख लेते हैं कि ब्रेन शुगर किसे कहते हैं। ब्रेन का शुगर किसे कहते हैं? लैक्टोज को कहते हैं, ग्लूकोज को कहते हैं, ग्लैक्टोज को कहते हैं या फ्रुक्टोज को कहते हैं? बताइए किसे कहते हैं ब्रेन शुगर? ब्रेन शुगर किसे कहते हैं? तो लैक्टो, इसको कहते हैं ग्लैक्टोज को क्या कहते हैं? ब्रेन शुगर कहा जाता है। ग्लैक्टोज क्या है? ब्रेन शुगर है, है ना। लैक्टोज क्या है? लैक्टोज को कहते हैं दूध शर्करा, ठीक है। लैक्टोज दूध शर्करा ये, और ग्लूकोज क्या है? सबसे मीठी शर्करा है। फ्रुक्टोज फलों का शर्करा, और ग्लैक्टोज ये है ब्रेन शुगर, ठीक है, ब्रेन शुगर है, ये मिल्क शुगर है लैक्टोज। ग्लूकोज है सबसे मीठी शर्करा और सबसे छोटी इकाई। फ्रुक्टोज क्या है? फ्रूट शर्करा है, फलों का शर्करा है, इजंट it. Lactose milk शर्करा, ग्लूकोज सबसे छोटी शर्करा यानी सबसे मीठी शर्करा। लैक्टोज है ब्रेन शुगर, ठीक है, ब्रेन शर्करा इसको कहते हैं, लैक्टोज को ब्रेन शुगर कहते हैं। फ्रुक्टोज है फलों का शर्करा, ठीक है। ब्लड शुगर अब आ गया, पहले हमने ब्रेन शुगर देखा था, अब हम ब्लड, ब्लड शुगर कि ब्लड शुगर किसे कहते हैं? कहते हैं सुक्रोज को, माल्टोज को, फ्रुक्टोज को या ग्लूकोज को। तो इसका आंसर क्या होगा? ग्लूकोज होगा। ग्लूकोज को हम ब्लड शुगर के नाम से जानते हैं। गन्ना का शुगर किसे कहते हैं? गन्ना का शुगर सुक्रोज को कहते हैं, फ्रुक्टोज को कहते हैं, ग्लूकोज को कहते हैं, लैक्टोज को कहते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा सुक्रोज। हम गन्ना का शुगर सुक्रोज को कहते हैं, ठीक है। इसको केन शुगर भी कहा जाता है। गन्ना को केन कहते हैं, केन शुगर भी कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप मिलान करिए। यहाँ आपको चार चार क्वेश्चन एक साथ बन जा रहे हैं, ठीक है। मिलान करिए आप, निम्नलिखित में से सही मिलान करिए। फलों की शर्करा क्या है, रक्त शर्करा क्या है, जमा शर्करा क्या है, टेबल शुगर क्या है। हम फलों की शर्करा भी पढ़ चुके हैं, रक्त शर्करा भी पढ़ चुके हैं, टेबल शुगर भी पढ़ चुके हैं और जमा शुगर देख लेते हैं क्या है जमा शुगर। तो देखिए फलों की शर्करा क्या है, तो फलों की शर्करा किसे कहते हैं बताइए। अभी हमने तुरंत अभी जस्ट ही हमने डिस्कस किया है कि फलों की शर्करा किसे कहते हैं। तो फ्रुक्टोज क्या है, फलों की शर्करा है। फ्रुक्टोज क्या है, फलों की शर्करा है। फिर हमने देखा कि ब्लड शुगर किसे कहते हैं, तो ब्लड शुगर हम क्या कहते हैं, ग्लूकोज को कहते हैं, ठीक है। जमा शर्करा क्या है, तो माल्टोज है। टेबल शुगर क्या है, सुक्रोज है, ठीक है। आई होप आप लोग को अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, छोट सिंपल क्वेश्चन लगता है लेकिन आपको याद तो करना ही पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, सुक्रोज का निर्माण किन दो शर्कराओं से होता है? किस
बताइए, सुक्रोज का निर्माण किससे हो रहा है? ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज, ग्लूकोज और फ्रुक्टोज, ग्लूकोज और लैक्टोज और ग्लूकोज और ग्लूकोज, किससे हो रहा है सुक्रोज का निर्माण? सुक्रोज किन दो शर्कराओं से मिलकर बना है? तो ग्लूकोज और फ्रुक्टोज, इसका ऑप्शन ये हो जाएगा, सही हो जाएगा। ग्लूकोज और फ्रक्टोज को मिलके ग्लूकोज प्लस फ्रुक्टोज क्या बनता है, तो बन जा रहा है सुक्रोज, है ना, सुक्रोज बनता है। प्लस ग्लूकोज और ग्लूकोज मिलके क्या बनेगा, ग्लूकोज और ग्लूकोज ये क्या बनेगा, तो माल्टोज बन जाएगा, ठीक है। ग्लूकोज और ग्लैक्टोज क्या बनेगा, तो ये लैक्टोज बन जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया क्या बन रहा है, ग्लूकोज और ग्लैक्टोज लैक्टोज का निर्माण कर रहा है, ये बना रहा है लैक्टोज, ये बना रहा है आपका माल्टोज और ये बना रहा है आपका सुक्रोज। ये तीनों क्या हो गए, ये तीनों फॉर्म क्या हो गए, तो ये डाइसेकेराइड के फॉर्म हो गए, ठीक है। ग्लूकोज सबके साथ मिलके, ग्लूकोज क्या है, ग्लूकोज मोनोसेकेराइड का फॉर्म होता है, मोनोसेकेराइड प्लस एक उसके साथ एक और अन्य मिल गया तत्व, तो अब क्या हो गया, वो डाइसेकेराइड का फॉर्म हो गया। उसमें दो अणु हो गए, ग्लूकोज और ग्लैक्टोज बना रहे हैं लैक्टोज, ग्लूकोज और फ्रुक्टोज बना रहे हैं सुक्रोज, ग्लूकोज और ग्लूकोज बना रहे हैं माल्टोज। तो ये सब क्या है, ये सब डाइसेकेराइड का फॉर्म है और ग्लूकोज मोनोसेकेराइड का फॉर्म है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय आहार में कार्बोहाइड्रेट का परसेंटेज क्या है, कितना परसेंट होगा, पचास परसेंट, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट। भारतीय आहार में कार्बोहाइड्रेट का परसेंटेज क्या है, फिफ्टी परसेंट, सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी। तो लगभग सत्तर परसेंट भारतीय आहार में कार्बोहाइड्रेट हम लेते हैं, ठीक है। सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट ऐसे जनरली होता है, sixty to seventy percent option के अनुसार आप टिक कर लेंगे कि उस रेंज में हम कार्बोहाइड्रेट का सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट के रेंज में हम कार्बोहाइड्रेट का परसेंटेज अपने आहार में लेते हैं। नेक्स्ट, कॉइन ऑफ बॉडी या करंट एनर्जी किसे कहते हैं? हम किसके किसको जानते हैं कॉइन ऑफ बॉडी का? हमारे तुरंत हमारे शरीर में ऊर्जा कौन देता है, तो कौन देता है, ग्लूकोज देता है, ठीक है। ग्लूकोज को हम करंट कॉइन ऑफ बॉडी या करंट एनर्जी के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन,
राइबोन्यूक्लिक एसिड कहाँ पाया जाता है बताइए। राइबोन्यूक्लिक एसिड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको हम विस्तार से समझेंगे भी। राइबोन्यूक्लिक एसिड कहाँ पाया जाता है? प्राणियों और पौधों की कोशिका के केंद्रक में, न्यूक्लियस में, या प्राणियों की कोशिका के केंद्रक में, या वनस्पतियों के कोशिका के केंद्रक में, या इनमें से कोई नहीं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्राणियों और पौधों के कोशिका के केंद्रक में क्या पाया जाता है? राइबोन्यूक्लिक एसिड पाया जाता है। ठीक है, क्या पाया जाता है? राइबोन्यूक्लिक एसिड पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? प्राणियों और पौधों के कोशिका के केंद्रक में। ठीक है, देखिए जब हम मोनोसेक्राइड पढ़ रहे थे तो मोनोसेक्राइड में हमने तो देखा कि मोनोसेक्राइड में हमने ग्लूकोज, गैलेक्टोज और फ्रुक्टोज पढ़ा, वो मोनोसेक्राइड का पार्ट हुआ। ठीक है, लेकिन और भी मोनोसेक्राइड होते हैं जो कि हमारे प्रकृति में स्वतंत्र रूप से नहीं मिलते हैं। ठीक है, और उनका हमारे शरीर में ही संश्लेषण होता है। ठीक है, जैसे कि क्या है, जैसे कि आप पेंटोसेस इसको ले लीजिए, आप समझ लीजिए कि पेंटोसेस, बायोसे, बायोसेस, ट्रेओसेस, है ना, राइब, ये राइबोज, ये सब क्या है? ये सब मोनोसेक्राइड के ही फॉर्म होते हैं। राइबोज, बायोज, ट्रायोज, टेट्रोसेस, ये सब मोनोसेक्राइड के ही फॉर्म है, लेकिन चूंकि ये प्रकृति में स्वतंत्र रूप से नहीं मिलते हैं तो इसलिए हम इसका इस्तेमाल हम, हम हमारे शरीर में ही संश्लेषण होता है। तो जो राइबो न्यूक्लिक एसिड है वो प्राणियों और पौधों के शरीर में न्यूक्लियस में संश्लेषित होता है। ठीक है, संश्लेषित होता है। आप देखिए कि जो राइबोस कहाँ किसे मिल रहा है, तो ये एक पेंटोसेस का प्रकार है। और पेंटोसेस क्या है? तो पेंटोसेस मोनोसेक्राइड है जो कि प्रकृति में बहुत कम मात्रा में मिलते हैं और ये शरीर में ग्लूकोज के मेटाबॉलिज्म के दौरान बनते हैं। पेंटोसेस जो है शरीर में ग्लूकोज के मेटाबॉलिज्म के दौरान बनते हैं। बहुत सारे हमने और भी देख लिया कि मोनोसेक्राइड क्या है, जो कि हमने तो पढ़ा था कि ग्लूकोज, ग्लैक, ग्लूकोज, ग्लैक, गैलेक्टोज और फ्रुक्टोज क्या है, मोनोसेक्राइड है। लेकिन और भी मोनोसेक्राइड है जो कि प्रकृति में नहीं मिलते और उनका संश्लेषण हमारे शरीर में होता है ग्लूकोज के मेटाबॉलिज्म के, के द्वारा। ठीक है, तो जो ये जो राइबोज है वो पेंटोसेस का भाग है। ठीक है, पेंटोसेस में प्रमुख रूप से क्या मिलता है, रा-, राइबोनोज और जाइलोज पाया जाता है। राइबोनोज और जाइ-, जाइलोज पाया जाता है जो कि प्रकृति में स्वतंत्र रूप से ये नहीं पाए जाते हैं। और एक और क्या पाया जाता है, पेन-, अ, पेंटोज में, पेंटोज में राइबोज पाया जाता है। तो राइबोज और प्राणियों और वनस्पतियों के ऊतकों में दो रूपों में रहता है, आर्किडोनिक एसिड में और राइबोन्यूक्लिक में। और ये जो राइबोन्यूक्लिक है वो प्राणियों और पौधों के केंद्रक में पाया जाता है। आपको समझ में आया? अगर नहीं आया तो दोबारा हम इसको एक क्लास में डिटेल से समझा देंगे कि राइबोन्यूक्लिक एसिड कहाँ से आया। देखिए सिंपल वे में समझ लीजिए कि हम मोनोसेक्राइड का जब फॉर्म पढ़ते हैं तो उसमें बहुत सारे ऐसे भी मोनोसेक्राइड होते हैं जो हमारे पाचन की दृष्टि से प्राकृतिक में नहीं मिलते हैं, स्वतंत्र रूप से नहीं मिलते। और जब हम ग्लूकोज खाते हैं और ग्लूकोज में मेटाबॉलिक प्रोसेस होता है तो वह बनते हैं। उसी में से एक पेंटोसेस है और पेंटोसेस का ही दो भाग हो, उसके तीन भाग होते हैं, राइबोनोज, जाइलोज और राइबोज। ठीक है, पेंटोसेस के तीन भाग होते हैं, राइबोनोज, जाइलोज और राइबोज। तो उसमें क्या होता है, जो राइबोज है, राइबोज से ही हमारा बनता है राइबो न्यूक्लिक एसिड। और कहाँ बनता है, तो प्राणियों के कोशिका के केंद्रक में, इजंट it? उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेंटोसेस के उदाहरण क्या। अभी हम पढ़ रहे थे ना कि मोनोसेकेराइड के और भी फॉर्म होते हैं जो कि प्रकृति में स्वतंत्र रूप से नहीं मिलते हैं और हमारे शरीर में ही ग्लूकोज के द्वारा ये चयापचय जब ग्लूकोज क्या होता है, मेटाबॉलिज्म प्रोसेस होता है तो बनते हैं। तो पेंटोसेस, पेंटोसेसिस भी उसमें से एक है। पेंटोसेसिस का उदाहरण क्या है, राइबोज है। राइबोज पेंटोसेसिस में और भी पाए जाते हैं, जैसे कि आर्बिनोज और xylose. Arabinose, A R A B I N O S E, arabinose. और क्या पाया जाता है, जाइलोज। जाइलोज ये क्या है, ये भी पेंटो, पेंटोसेस ही हैं, ठीक। ये दोनों भी क्या है, पेंटोसेस ही हैं। ये कहाँ, ये पेंटोसेस के तीन रूप होते हैं, ठीक है, राइबोज, आर्बिनोज और जाइलोज, ठीक है। और ये क्या है, बायोज, ट्रायोज और, और टेट्रोसेस क्या है, तो ये भी मोनोसेक्राइड के फॉर्म है, लेकिन ये पेंटोसेसेस में नहीं आते हैं, इजंट it. तो इसका आंसर क्या होगा, राइबोज। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं कि यहाँ पे स्टाफ लिखा हुआ है, एक्चुअली यहाँ पे स्टार्च, इसको हम स्टार्च कर लेंगे, स्टार्च, स्टार्च, ठीक है। स्टार्च के प्रमुख घटक क्या है, हमने अब थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था कि बहुलक क्या है, तो बहुलक उसका एमाइलेज और एमाइलोपेक्टिन है। तो इसका क्या हो जाएगा, स्टार्च का प्रमुख घटक है एमाइलेज और एमाइलोपेक्टिन। एमाइलेज कितना मिलता है स्टार्च में, twenty percent, amylase twenty percent और amylopectin eighty percent, isn't it. Next question देख लेते हैं। I think आज का ये सेशन का ये लास्ट क्वेश्चन है। पाचन के उपरांत कार्बोज पदार्थ किस रूप में शोषित होते हैं, किस रूप में हम हमारे शरीर में शोषित होते हैं, ग्लूकोज, फ्रुक्टोज और गैलेक्टोज के रूप में, या ग्लूकोज, माल्टोज, फ्रुक्टोज, फ्रुक्टोज के रूप में, या ग्लूकोज, फ्रुक्टोज, सुक्रोज के रूप में, या ग्लूकोज, गैलेक्टोज और माल्टोज के रूप में। बताइए किस रूप में अवशोषित होते हैं हमारे शरीर में कार्बोज पदार्थ। क्या हो जाएगा आंसर, ग्लूकोज, फ्रुक्टोज और गैलेक्टोज। ये क्या है, मोनोसेक्राइड का फॉर्म है। मोनोसेक्राइड के फॉर्म में ही ना ग्लूकोज हमारे शरीर में कार्बोज का अवशोषण होता है, तो मोनोसेक्राइड के फॉर्म में इसका अवशोषण हो जाएगा। तो ये आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन था। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। Very very.